हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back. ये है लेवल अप इवेंट का वीडियो। तो आज मैं सिक्स स्टार में अपग्रेड करूँगा डोमिनो को एंड प्लस मैं उसे यहाँ पे अवेकन भी करने वाला हूँ। क्योंकि डोमिनो जो है काफ़ी अच्छी चैंपियन है एंड बहुत अच्छा तगड़ा डैमेज भी देती है ये। तो हम डोमिनो को सोच रहे हैं। वैसे मैं सोच रहा था शांगची को रैंक टू पे डालने का, क्योंकि स्किल में मेरे पास अच्छा रोस्टर नहीं है। मोल मैन है जो कि बहुत बढ़िया चैंपियन, बहुत बढ़िया है भाई। आ, मेरे पास क्रॉसबोन है लेकिन उसे भी अवेकन और सिग्नेचर 200 चाहिए। शांगची को अवेकन की जरूरत है, डोमिनो को भी सिग्नेचर की जरूरत है, लेकिन हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं रैंक थ्री पे एंड आइटम यूज करते हैं। अवेकनिंग जेम है हमारे पास तो इसमें डालते हैं। अवेकन कर दिया है हमने इसे एंड अब जाके इसे अपग्रेड करते हैं। रैंक थ्री पे डालते हैं। मेरे पास जैम पड़ा है, आ, दो जैम है हमारे पास, एक जैम हम इसमें यूज करने वाले हैं एंड मेरे पास अवेकनिंग जेम एक और पड़ा है अभी फिलहाल तो। एंड जल्दी से जल्दी लेवल नाइन पे हमने इसे डाल दिया, बहुत जल्दी डाल दिया है लेवल नाइन पे हमने इसे। एंड मुझे लगता है मुझे दूसरे क्लास के आईएसओ भी डालने पड़ेंगे क्योंकि मेरे पास म्यूटेंट में बिल्कुल भी नहीं होंगे यार। ओके, थोड़े बहुत है एंड दूसरे क्लास के आईएसओ डेफिनेटली डालने पड़ेंगे मुझे। सिक्सटीन लेवल हमने इसमें डाल दिए हैं एंड 45 तक जाना है, काफ़ी दूर तक जाना है फिलहाल तो हमें। एंड यहाँ पे फिल्टर हटाते हैं पहले तो, अब जाके यहाँ पे क्लेम करते हैं सारे के सारे। रुको यार, ये क्या हो रहा है? एंड हाँ चलो क्लेम करना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम आ, बहुत टाइम है हमारे पास। ट्वेंटी टू लेवल था हमने हमने छः लेवल्स की यहाँ पे जंप की है। ट्वेंटी टू लेवल तक हम गए हैं, अभी भी हमें ट्वेंटी थ्री लेवल्स और अपग्रेड करने हैं। अभी आधा भी हमने अपग्रेड नहीं किया है इसको। एंड आप लोग देख रहे हो गोल्ड चार लाख गोल्ड खा रही है भाई, ये कितना गोल्ड खा रही है मेरा। लेवल फोर्टी तक हमने डाल दिया है, पांच लेवल और हमें इसमें अपग्रेड करने हैं। जल्दी से पांच लेवल अपग्रेड करते हैं एंड उसके बाद में हमारी जो डोमिनो है वो भी यहाँ पे रैंक फाइव मैक्स हो जाए, मतलब रैंक थ्री मैक्स हो जाएगी और साथ में अवेकनिंग है तो क्रिटिकल फेलियर भी काफी अच्छे देगी ये। हमें यहाँ पे बेसिक लेने हैं, छोटे वाले बेसिक्स। अरे कहाँ गया, ऊपर क्यों नहीं जा रहा? अबे एक है क्या मेरे पास टायर फोर का? भाई हाथ दे यार। टायर थ्री का देखें जरा, क्लेम करते हैं वाले। भाई एक था मेरे पास, हद है यार। ओके ये क्यों डाल रहा हूँ, यही डाल देता हूँ ना सीधे। ओके ठीक है, रैंक थ्री मैक्स आउट हो चुकी है हमारी डोमिनो एंड मुझे नहीं लगता लेवल अप इवेंट कंप्लीट हुआ होगा। रैंक फोर पे इसको मैं डालने नहीं वाला फिलहाल, तो मेरे दिमाग में नहीं है फिलहाल। मेरे को रैंक फोर पे ब्लैक ब्लो क्लैर वॉयंट डालनी है एंड शांगची है हमारे पास। शांगची को मैं सोच रहा हूँ डाल देता हूँ रैंक टू पे। देते हैं वैसे यार, आ, कर ही देते हैं, आ, कर देते हैं भाई, सोच रहा हूँ मैं वैसे।
क्योंकि ये भी अच्छा चैंपियन है। कर ही देते हैं यार, क्या दिक्कत है। यहाँ पे थोड़ा अपग्रेड करेंगे, लेवल अप इवेंट को कंप्लीट करेंगे, अगले लेवल अप पे इसको अपग्रेड करना शुरू कर देंगे हम। एंड पंद्रह लेवल हमने इसमें डाल दिए हैं। And I think level up event जो है वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी का जो लेवल अप है वो मैं नेक्स्ट लेवल अप पे करूंगा।
ओके, तो लास्ट टाइम हमने इसे लेवल 15 तक रखा था, अब 23 तक डालने का समय आ चुका है, नया लेवल अप भी आ चुका है। जल्दी से इसे अपग्रेड करते हैं। और भाई ये चैंपियन बहुत तगड़ा चैंपियन है। यहाँ पे कुछ आईएसओ है जो हमें क्लेम करने होंगे। मेरे पास स्किल के पड़े हैं क्या? ओके, मेरे पास 26 ही है स्किल के, तो मुझे लगता है मेरे को बेसिक या दूसरे क्लास के आईएसओ इसमें डालने पड़ेंगे और बहुत सारा गोल्ड खर्च होने वाला है इसमें। लेवल 30 तक आ, हम इसे डाल चुके हैं, लेवल 35 तक लेके जाना है तो जल्दी से इसे लेवल 35 पे भी पाँच लेवल और इसमें डालने हैं, तो मुझे लगता है थोड़े से बेसिक डाल के हो जाएगा। ओके, तो शांगची की अगर बात करें तो ये थोड़ा रैंप अप चैंपियन है, थोड़े बहुत इसके चार्जेस आपको बिल्ड करने पड़ते हैं ताकि ये डैमेज ज़्यादा दे और उसके बाद में स्पेशल टू। I think अगर शॉर्ट फाइट खेलनी है, छोटी फाइट खेलनी है तो मेरे ख्याल से दस चार्ज जो है वो भी बहुत है, मतलब इसके लिए, और स्पेशल टू फेंक दो। अगर लंबी फाइटें खेलनी है तो मेरे ख्याल से पचास, नहीं तो अगर ज़्यादा ही खेलना है तो साठ सत्तर इसके चार्ज अगर बना लोगे, उसके बाद में स्पेशल टू फेंक दोगे तो बहुत तगड़ा डैमेज आएगा। तो ये चैंपियन है, ऐसा रैप अप चैंपियन है, आपको चार्जेस बिल्ड करने पड़ेंगे इसका। आ, कोई भी कॉम्बो यूज़ करो, बस उसके बाद में एक हैवी दो ताकि जो चार्जेस है वो वापस से रीसेट हो जाए और वापस से बनना शुरू हो जाए। तो जो भी कॉम्बो दोगे उसके बाद में हैवी देना शुरू कर दो, एक हैवी के बाद फिर से रीसेट हो जाता है, फिर से वही कॉम्बो या कोई भी कॉम्बो यूज़ करो उसके बाद में फिर से वो रीसेट हो जाता है। तो ऐसा इसका चैंपियन का सीन है। तो बाकी हमने इसे लेवल 35 तक तो लेके गए हैं। छोटी सी ब्रिक चाहिए मुझे आईएसओ की इसके लिए, एंड सोचा छोटी ब्रिक कहाँ पे है यार। ओके, तो ये क्लेम कर लेते हैं। I think अब जो शांगची है वो मेरे ख्याल से लेवल 35 तक रैंक टू पूरा मैक्स आउट हो चुका है। अब जाते हैं, देखते हैं कौन सा चैंपियन अब हम अपग्रेड कर सकते हैं यहाँ पे। आ, किसकी हमारे को पॉसिबिलिटी है रैक अप करने के लिए। ऐसे निमरॉड को भी करना है मेरे को, सीजीआर को भी करना है। सीजीआर डेफिनेटली मैं करने वाला हूँ। सीजीआर कहाँ है वैसे? एक ओके, ये रहा सीजीआर हमारा। तो सीजीआर को मैं सोच रहा हूँ रैकअप कर लेते हैं, अपग्रेड कर लेते हैं ऐसे, क्योंकि ये बहुत तगड़ा डैमेज देता है। ये डैमेज चैंपियन है, आ, इसके लिए तो बेसिक फाइट है। अगर छोटी फाइट करनी है, जल्दी से निपटानी है, स्पेशल टू दे दो, बहुत इजीली हो जाएगा। एंड अगर लंबी फाइट देनी है, स्पेशल थ्री के बाद में स्पेशल टू दो, बहुत ईजीली हो जाएगा। ये सिंपल सी बेसिक फंडा है। बस एक चीज़ इसमें है कि आप डेक्स मत करो, ब्लॉक डैमेज लो इसका, लेकिन डेक्स मत करो, क्योंकि डेक्स करने से इसका डैमेज जो है वो कम हो जाता है, उसकी फिर वो उतना डैमेज तो नहीं देगा। कॉस्मिक के आईएसओ इसमें यहाँ पे क्लेम कर लेते हैं ताकि जल्दी से जल्दी ये रैकअप हो जाए। और हमारा जो कॉस्मिक गोस्ट राइडर है वो भी रैंक वन पे मैक्स आउट हो चुका है। मैं सोच रहा हूँ इसको रैंक टू पे भी डाल दूँ। वैसे मैं डेफिनेटली इसको रैंक थ्री पे लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि ये है चैंपियन वैसा रैंक थ्री पे लेके जाने वाला। रैंक फोर पे भी लेके जाता, बट अब मैं हरकुलिस को रैंक फोर पे लेके गया हूँ, तो मैं रैंक फोर पे सोच रहा हूँ ब्लैक विडो क्लायर वॉयंट को लेके जाऊँ मिस्टिक का, क्योंकि साइंस में मैं लेके जाता, लेकिन साइंस में अभी कोई अच्छा रोस्टर नहीं है।
तो मैं अभी नहीं लेके जा रहा हूँ साइंस में किसी को। स्किल में या तो मोल मैन को लेके जाऊँगा, मोल मैन को नहीं लेके जाऊँगा यार। निक फ्यूरी अगर मिलेगा तो लेके जाऊँगा, या शांगची को। अभी स्किल की मैं बात नहीं कर रहा, म्यूटेंट में तो मैं लेके गया हूँ, म्यूटेंट में किटी राइड किटी प्राइड है। साइंस में भी कोई चैंपियन नहीं है मेरे पास अभी। आ, बाकी बचा टेक में, टेक में तो वॉरलॉक डेफिनेटली मैं रैंक फोर पे डालूंगा अगर मिल गया तो। एंड और कौन सा है टेक में जो रैंक फोर पे जाने लायक है? इनफेमस Iron Man अगर मिल जाता है। क्रिस्टल ओपनिंग आने वाली है, बहुत तगड़ी आएगी। जैसे ही infamous iron Iron Man Iron Man six star में अवेलेबल हो जाएगा, डेफिनेटली मैं उसे ग्रैब करने का कोशिश करूँगा। तो लेवल सेवनटीन तक हम इसे डाल चुके हैं, लेवल थर्टी फाइव तक लेके जाना है। और मेरे को लगता नहीं है मेरे कॉस्मिक के यहाँ पे आईएसओ भी ख़त्म हो चुके हैं और मुझे लगता नहीं है भाई यहाँ पे बहुत गोल्ड लगने वाला है भाई अब तो। ट्वेंटी वन लेवल तक हम इसे डाल चुके हैं, फोर्टीन लेवल्स और इसमें अपग्रेड करने हैं यहाँ पे। और जल्दी से जल्दी फोर्टी थ्री, ये भी फोर्टी थ्री रह गए भाई, कम रह गए ये भी। मेरे ख्याल से मैं कंगाल होने वाला हूँ क्योंकि इसको अपग्रेड करते करते कंगाल हो जाऊँगा मैं। डेफिनेटली मैं कंगाल होने वाला हूँ क्योंकि फोर्टी थ्री से अब मेरे ख्याल से दो ही बच गए। ओके, अभी भी थर्टी लेवल तक गया है ये, पाँच लेवल इसमें अपग्रेड करने हैं और, और मुझे लगता है अब थोड़े से दूसरे क्लास के आईएसओ मैं सोच रहा हूँ डालने के लिए। या टायर फोर के सोचूं, टायर फोर के डाल सकते हैं क्या? टायर फोर का है ही नहीं तो डालूंगा क्या? ओके, जो भी है यहाँ पे यही क्लेम कर लेते हैं। ओके, लेवल थर्टी तक ही हमने इसे डाला है अभी। पाँच लेवल इसमें और डालने हैं। मैं सोच रहा हूँ यार दूसरे क्लास का आईएसओ डालूँ क्या, और कोई ऑप्शन ही नहीं है मेरे पास, क्या करूँ मैं? डालने पड़ेंगे मुझे लगता है। लेवल थर्टी तक डाला है। साइंस में मेरे यार मैं साइंस की इतनी बड़ी बड़ी ब्रिक्स यूज़ नहीं करना चाहता हूँ इस पर। ओके तो गाइज़ यहाँ पे मैं दूसरे क्लास के आईएसओ ही डाल रहा हूँ इसमें, क्योंकि यार मेरे पास और कोई ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं है। कॉस्मिक भी ख़त्म हो गया, बेसिक भी ख़त्म हो गया आईएसओ, एंड अब दूसरे क्लास के आईएसओ ही डालने हैं यहाँ पे। रैंक टू हम मैक्स आउट कर चुके हैं इसे, और मुझे लगता है यार आ, आ, क्या बोलते हैं लेवल अप इवेंट जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है। रैंक थ्री पे नहीं डाल सकते, जेम है मेरे पास बट मैं ये जेम यूज़ नहीं करना चाहता हूँ इस पर। ओके गाइज यहाँ पे एक और लेवल अप इवेंट आ चुका है। यार मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे वॉइड को रैंक टू पे डाल दूँ, क्योंकि वॉइड बहुत अच्छा चैंपियन है, डैमेज ओवर टाइम चैंपियन है। जितना ज़्यादा आप इसके साथ फाइट में रहोगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। लेकिन ये अवेकन होने के बाद बहुत सही है, लेकिन मेरे पास कोई ऑप्शन भी नहीं है कि मैं किसको रैंक अपग्रेड करूँ। मेरे पास वॉइड ही एक ऑप्शन था अच्छा कि मैं अपग्रेड करूँ। मैं इसको करने वाला हूँ क्योंकि कभी ना कभी ये अवेकन होगा और बहुत अमेजिंग काम करेगा। डैमेज ओवर टाइम है ये। अवेकन होने के बाद में जल्दी से जल्दी डीबफ डालता है सामने वाले पे, और स्पेशल टू पे ये पावर स्टिंग लगा देगा। एंड जो भी डीबफ जित जो भी डीबफ आप पे होगा ये उसका डैमेज आपको प्रोवाइड करेगा, ये खासियत है इसकी। एंड और डैम स्पेशल टू पे मैंने आपको बताया पावर स्टिंग देता है, तो इसलिए ये खास चैंपियन है। अवेकन होने की ज़रूरत है इसको, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा डीबफ और जल्दी से जल्दी डीबफ ये अवेकन होने के बाद ही देता है। एंड I think अभी जो सिंपल सी फाइट हो रही है मेरी बिना अवेकन के, आ, मेरे ख्याल से ये पाँच डीबफ डालता है, उसके बाद में रीसेट हो जाता है, तो इतना डैमेज भी नहीं है अभी इसका, लेकिन ठीक है फ़िलहाल अभी बिना इसके चल रहा है तो ठीक है। चलेंगे आगे। एंड इसको भी हमने thirty one thirty three level तक इसके डाल दिया है, दो लेवल इसमें और अपग्रेड करने हैं, उसके बाद में ये भी पूरा मैक्स आउट हो जाएगा रैंक टू पे। जब ये अवेकन हो जाएगा डेफिनेटली मैं रैंक थ्री पे डालूंगा इसे, लेकिन फ़िलहाल तो नहीं डाल रहा हूँ मैं। रैंक थ्री पे अगर मैं डालने वाला हूँ, रैंक फोर पे भी अगर मैं डालूंगा वो ह्यूमन टॉर्च होगा, अगर ह्यूमन टॉर्च मिल जाता है सिक्स स्टार में तो ह्यूमन टॉर्च होगा। बाकी तो साइंस में फ़िलहाल मुझे लगता नहीं है मैं किसी को डालने वाला हूँ रैंक फोर पे। एंड यहाँ पे कुछ बेसिक्स है, ये भी क्लेम कर ले। भाई कंगाल हो गया हूँ मैं, बिल्कुल भी नहीं है मेरे पास। ओके, फ़िलहाल तो हमने इसे रैंक टू पे पुश कर दिया है, रैंक टू मैक्स आउट हो चुका है ये, और अब देखते हैं किसको रैंक अप करना है। ओके गाइस, कुछ क्रिस्टल्स खोलने के बाद में, कुछ रिक्वायरमेंट फुलफिल करने के बाद में मैं सोच रहा हूँ CGR को रैंक थ्री पे डाल देता हूँ। अब अब मैं CGR को रैंक थ्री पे डालने वाला हूँ, क्योंकि ये बहुत तगड़ा चैंपियन है, बहुत तगड़ा डैमेज देता है। अभी मैं रैंक टू पे इसका हैवी यूज़ कर रहा हूँ। मेरे ख्याल से आ, ऐसे बिना फ्यूरी के, बिना फ्यूरी के ये thirty thousand, forty five thousand का हैवी दे रहा है, हैवी का डैमेज दे रहा है। जब मैं फ्यूरी ले लेता हूँ, जैसे मैंने कैवलियर इवेंट क्वेस्ट में इसका यूज़ किया था, तीन चार फ्यूरी लेने के बाद में तो ये एटी फाइव के, नाइन्टी फाइव के का इसने हैवी दिया है मुझे डैमेज, मतलब इतना ज़्यादा हैवी डैमेज दे रहा है ये। बाकी और कोई चारा नहीं है मेरे पास, मेरे को इन्वेंट्री खाली करनी पड़ेगी, स्किल के कुछ चैम्प I S O यहाँ पे यूज़ करने पड़ेंगे डेयर डेविल हेल किचन में। ये भी एक अच्छा डिफेंडर है, battle ग्राउंड का बहुत अच्छा डिफेंडर है, टाइम वेस्ट बहुत सही करवाता है ये, स्पेशल वन थ्रो थ्रो कर करके, स्पैम कर करके बहुत तगड़ा स्पेशल टाइम वेस्ट करवाता है ये। एंड ये प्यूरीफाई भी बहुत जल्दी करता है, तो अच्छा डिफेंडर है battle ग्राउंड के लिए। करूँगा अपग्रेड इसे भी कभी ना कभी। एंड फिलहाल तो हमें यहाँ पे CGR को रैंक थ्री पे मैक्स आउट करना है। मैं सोच रहा हूँ यार I S O होने चाहिए बराबर, गोल्ड है वैसे मेरे मेरे पास, बस I S O होने चाहिए बराबर इसे रैंक थ्री पे करने के लिए। रैंक फोर्टी फाइव लेवल तक लेके जाना है। ट्वेल्व लेवल्स हम इसमें डाल चुके हैं, अभी भी बहुत सारे लेवल्स इसमें डालने हैं। फिफ्टी सेवन कितने क्लेम हुए, ट्वेंटी एट I S O बचे, ट्वेंटी टू लेवल तक, बस सात ही लेवल गए क्या भाई, बड़ा कम जा रहा है यार। एनीवे कोई नहीं, अभी देखते हैं, बड़ी बड़ी ब्रिक्स भी है हमारे पास। I hope कि फोर्टी लेवल तक हो जाए, ट्वेंटी टू लेवल तक हमने इसे डाला था। Let's see देखते हैं, थर्टी एट, ओके not forty लेकिन थर्टी एट बहुत सही, अठारह लेवल हमने जंप किए हैं यहाँ पे, थर्टी एट लेवल तक डाल दिए हैं। सात लेवल इसमें और इसमें डालने हैं CGR में रैंक थ्री पे मैक्स आउट करने के लिए। अवेकन होने की ज़रूरत नहीं है इसको, अवेकन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अवेकन होने के बाद में ये आपको डैमनेशन देगा मतलब कि आपको डैमेज देगा मतलब सामने वाले को डैमेज देगा। डैमनेशन जब आप हैवी थ्रो करोगे तो डैमनेशन मिलेगा उसको, जिसकी वजह से उससे वो डैमेज मिलना शुरू हो जाएगा। डैमेज ओवर टाइम मिलेगा एक्चुअली में थोड़ा सा। बाकी तो हाँ इसे अवेकन होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इसका साइकिल भी ईजी है, बस डेक्स नहीं करना है, बाकी ईजी है इसके साथ खेलना। ओके फोर्टी फोर लेवल तक हमने इसे डाल दिया है, एक लेवल और और इसके बाद में आर थ्री मैक्स है, और मुझे लगता नहीं है लेवल अप इवेंट जो है कंप्लीट हुआ होगा। मैं सोच रहा हूँ निमरॉड को भी रैंक वन पे मैक्स आउट कर देता हूँ, क्योंकि उसे भी अपग्रेड करना है। उसे अवेकन होने की भी ज़रूरत नहीं है, मतलब अवेकन की ज़रूरत है इसको, लेकिन अवेकन के बिना भी अच्छा है वो। लेवल फोर्टी फाइव तक हमने इसे डाल दिया है। कॉस्मिक गोस्ट राइडर को रैंक थ्री मैक्स आउट हो चुका है। अब बारी है यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ निमरॉड को डाल दूँ रैंक फोर पे, तो फिलहाल मैं इसको सोच नहीं रहा हूँ क्योंकि हरकुलीज ऑलरेडी मेरे रैंक फोर पे है कॉस्मिक में, और हाँ मैं इसको सोच नहीं रहा हूँ रैंक थ्री रैंक फोर पे डालने के लिए। निमरॉड कहाँ गया? निमरॉड रहा ये। निमरॉड को डालते हैं रैंक वन पे मैक्स आउट करते हैं। लेवल सिक्सटीन तक हमने इसे डाल दिया है, डाल देते जल्दी से इसे। ओके तो अपग्रेड कर ही देते हैं इसे लेवल सिक्सटीन तक, क्योंकि लेवल अप इवेंट अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। फोर ही माइलस्टोन कंप्लीट हुए, अभी भी लास्ट माइलस्टोन जो है वो कंप्लीट करना है। टेक के आईएसओ मेरे पास होंगे शायद से, क्योंकि वो क्लेम करने पड़ेंगे तभी जल्दी से जल्दी होगा। भाई मेरा गोल्ड कितना जा रहा है यार, वैसे मेरे पास गोल्ड काफ़ी ज़्यादा है, साइबर वीकेंड से मैंने ख़रीदा था बहुत सारा गोल्ड, एंड साइड क्वेस्ट में भी मिल रहा है बहुत सारा गोल्ड। आई होप कि मेरे पास ओके है, मेरे पास टेक के हैं तो डाल देते हैं। ट्वेंटी फोर लेवल तक हम इसे डाल दिया है, एंड एक और लेवल इसमें डालना है, जल्दी से जल्दी डालते हैं। और निमरॉड भी हमारा रैंक वन पे मैक्स आउट हो जाएगा, जो कि बहुत तगड़ा डैमेज देगा आगे जाके। आ, मैं कभी ना कभी यूज़ करने वाला, मैं सोच रहा हूँ यार टेक में किसको रैंक फोर पे लेके जाऊँ। वैसे इसे ले जाऊँगा, अगर अवेकन हो जाएगा ना तो मैं इसको रैंक फोर पे लेके जाऊँगा। टेक में तो वॉरलॉक डेफिनेटली पहली चॉइस है मेरी रैंक फोर की। बाकी सोच रहा हूँ किसको डालूँ यार टेक में, इनफेमस तो मिला नहीं है। ओके क्विक सिल्वर का वेट कर रहा हूँ मैं, सिक्स स्टार में अगर मिल जाता है तो बढ़िया रहेगा। एबोमिनेशन इमॉर्टल को अवेकन की ज़रूरत है, क्विक सिल्वर को भी शायद अवेकन की ज़रूरत है। यहाँ पे हमने रैंक वन मैक्स आउट कर दिया है। और गाइज आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक ज़रूर करो। तो जल्दी मिलता हूँ, बाय बाय।